तो देखो भाई कि शुभ इच्छा जब से हम पैदा हुए तब से हमारी इच्छा ही है। इच्छाएँ मन को पकड़ती हैं, तो इच्छाएँ मन को पकड़ती रहती हैं। अब ये इच्छा एक तो क्या है, कौन सी इच्छा है? एक तो इच्छा है जिसको कहते हैं शुभ इच्छा, एक अशुभ इच्छा। और इच्छाओं को हम कहते हैं कि ये बुरी इच्छा है, ये अच्छी इच्छा है। दूसरे के ऊपर गलत नजर क्यों डाल रहे हो, बुरी इच्छा। देखो, तो ये देखना है कि पहले पहला स्टेप जो शुभेच्छा है, इसका बैकग्राउंड भी जानना जरूरी है। ये शुभेच्छा शब्द आया है हमारे योग वशिष्ठ से। तो योग वशिष्ठ सबसे पुरानी पुस्तक है। वशिष्ठ, विश्वामित्र और बहुत सारे ऋषियों का उसमें संवाद है। वाल्मीकि रामायण भी बोलते हैं उसको, वाल्मीकि ने लिखी। तो देखो हम सब कितने हो गए, मेरे को भी 20-22 साल की, नहीं 19 साल की एज में तब जाके मुझे ये इन सब चीज़ों का पता लगा और तब से फिर मैं ये साधना करने लगा। धीरे धीरे फिर ये पता लगा कि इस साधना में प्रोग्रेस कैसे होनी चाहिए, गुरु का क्या रोल है और गुरु का गुरु किस प्रकार से। तो पहले जब तक व्यक्ति के मन में सही प्रश्न ना उठे, शुभ इच्छा नहीं उठती, तब तक गुरु के पास आप सालों भर जाते रहो, नाक रगड़ो, पैर रगड़ो, कुछ नहीं होने वाला। बदलना तो हमें अंदर से है ना। तो मुझे वो उदाहरण ये आया कि 18-19 साल की उम्र में से जब से ये साधना शुरू की और 16 साल की उम्र में राम ने सारी साधना पूरी कर ली।
राम ने सारी साधना पूरी कर ली। वो एक नित्य कोटि कहो, ईश्वर कोटि के योगी हो गए। देखो, एक योगी होते हैं जो कि उस अवस्था में पहुँच जाते हैं, बस उसका काम ये रहता है कि सुबह उठना, नहाना धोना, खाना खाना और फिर बैठ जाना ध्यान में, बाहर की कोई एक्टिविटीज नहीं, बस मस्ती में बैठ बैठे हुए हैं। तो ऐसे योगी क्या करते हैं कि जैसे हमारे गुरुदेव थे, तो ऐसे योगी क्या करते हैं कि वो सब में उसी ब्रह्म को, उसी सच्चिदानंद को देखते हैं। एक होते हैं ईश्वर कोटि के योगी, राम है, कृष्ण है। तो ईश्वर कोटि के क्या करते हैं योगी, वो सब काम बाहर के सारे काम करते हैं। क्यों करते हैं? क्योंकि एक उदाहरण भी देना चाहते हैं। देखो, समाज में रह के personal life, professional life, social life में जीते हुए हम उस अवस्था में बने रह सकते हैं। उनको हम कहते हैं ईश्वर कोटि के योगी। कृष्ण जैसे भी, राम भी वही थे। <clears throat> कृष्ण ने भी सब काम किए, छल भी किया, कपट भी किया, राम ने मर्यादा भी रखी बुद्ध की तरह। तो जो अर्जुन ने नवासी साल में किया, वो राम ने सोलह साल में पूरा कर लिया। उस समय कृष्ण जो है हमारे, वो भी छियासी नवासी साल के थे, दो तीन साल का अंतर था। तो राम ने सोलह साल में पूरा कर लिया। बड़ा इंपॉर्टेंट है ये, बड़ी बार बार इसको सुनोगे तब समझ में इसमें आएगा। तो बारह तेरह साल की जब उम्र के थे तो देखो उस समय राजाओं, जो राजा होते थे, तो राजा का मतलब यह है कि धन का कोई अभाव नहीं है, किसी भी तरह की कोई भी चीज लानी है उस समय जो प्राप्त होती थी। तो जैसे आज देखते हो ना कि जहाँ पे भी धन बहुत ज़्यादा है वहाँ के बच्चे बड़े हाईली डेवलप्ड हो जाते हैं, शरीर में भी डेवलप हो जाते हैं और कई बार बुद्धि में भी डेवलप हो जाते हैं। तो दशरथ जो है बड़े अच्छे राजा थे, तो वहाँ पे उन्होंने ज्ञान का ज्ञान जो है दिलवाया वशिष्ठ और विश्वामित्र से कि नहीं नहीं सबसे पहला ज्ञान है, तो इसीलिए उनके राज दरबार में आते थे। तो बारह तेरह साल की उम्र में दो साल तक राम जो है वो अपने पूरे राज्य में घूमे।
तो बुद्ध की कहानी आती है ना कि उन्होंने एक मृत शरीर को जाते हुए देखा संसार में और फिर वापस मनन करने लगे कि मैं भी मर जाऊँगा तो जीवन का लक्ष्य क्या है। फिर एक बूढ़े जर्जर शरीर को देखा और कि मैं भी बूढ़ा हो जाऊँगा। तो वो उस तरीके से मनन का मतलब ये कि मेरा जो अनुभव है मन का, उस अनुभव से मैंने क्या सीखा। तो बुद्ध ने सीखा कि और कि जब मैं भी मर जाऊँगा तो फिर जीवन का लक्ष्य क्या, ये प्रश्न उठा। दूसरे के मन में जो है उसने मृत शरीर देखा कि मैं भी मर जाऊँगा तो फिर मेरी प्रॉपर्टी का क्या होगा, कुछ नहीं होगा, होना क्या नहीं, फिर मेरे बच्चों का क्या होगा, कुछ नहीं, जो होना होगा वो होगा। तो ये विचार राम के मन में उस बारह तेरह साल की उम्र में घटे। उन्होंने भी बूढ़े को देखा, मृत शरीर को देखा, पति पत्नी के झंझटों को देखा, समस्याओं को देखा, तो और उसके बाद फिर वो वापस आए और मनन करने लग गए अपने कमरे में बंद करके। तो मनन करने लग गए। तो मनन जब आदमी करता है तो जैसे ही मनन करता है तो मन बाहर की चीजों से अंदर होने लगता है कि आखिर क्यों भाई ऐसा क्यों हो रहा है, यही जीवन है, सब लोग ऐसे ही जी रहे हैं। तो वो जब ऐसी अवस्था में आए तो दशरथ को बड़ी बेचैनी हुई कि कहीं इसको डिप्रेशन तो नहीं हो गया। और तब विश्वामित्र और वशिष्ठ ने उनको ज्ञान दिया। समरी में बता रहा हूं, नहीं तो उसमें चालीस हजार बत्तीस हजार से ज्यादा श्लोक है। तो वशिष्ठ ने सप्त भूमिकाएं बताई, सेवन स्टेजेस, कि हम अध्यात्म के साधना में कौन से स्टेज पर हैं और कौन से स्टेज तक हमें जाना है। पर उससे भी पहले अगर मैं इस बात को, जैसे मैं यूनिवर्सिटी में मास्टर्स प्रोग्राम में एडमिशन लूं, तो मुझे ये जानकारी होनी चाहिए ना कि भाई मास्टर्स प्रोग्राम किसका है, फिजिक्स का है, केमिस्ट्री का है, कौन से सब्जेक्ट में जाना है। फिर दूसरा स्टेप होता है ओरिएंटेशन का, आपको बुलाते हैं, वो कहते हैं देखो यहाँ पे ये क्लासरूम है, इस इस तरह से जाना है। तो तैयारी है हमारी, हमने फीस भर दी।
उसी प्रकार से अध्यात्म साधना में जाने से पहले मुझे अपने अनुभवों से सीखना है। कैसे सीखना? अपने अनुभव को पीछे देखा कि आज मेरा क्या अनुभव हुआ पत्नी के साथ, मैंने क्या कहा और उसमें कटुता आई, तो क्या मैं इस कटुता वाले विचार को अपने मन से हटा दूं और ये देखूं कि अगली बार मैं किस प्र, किस तरह से, किस तरीके से मुझे अपनी बात को रखनी है जिससे समस्या का समाधान भी हो जाए। ऑफिस में भी वही बात। तो मेन बात है कि मुझे अपने अनुभवों से किस प्रकार सीखना है, अपने अनुभवों से कैसे सीखना है, ये पहला पक्ष। फिर क्या है कि अपने अनुभवों से हम कैसे सीखते हैं। हमारे मन में बहुत सारे ऐसे संस्कार रहते हैं, जैसे एक व्यक्ति के विषय में तुम्हारे मन के अंदर संस्कार थे कि उसने ऐसा ले दिया, कर दिया, तो मुझे उस अनुभव से कैसे सीखना है, तो मैंने उसका उपाय बताया और उपाय किया और फिर तुम मस्त हो गए, मन ढीला हो गया। तो बहुत सारे पुराने अनुभव के संस्कार हमारे मन के अंदर रहते हैं। वो पुराने मन के संस्कार हमारे मन के अंदर वो संस्कार अधिकतर रहते हैं जिसमें ब्लेम है, कंप्लेन है, प्रतिक्रिया है, दुख है, वो रहते हैं बहुत ज़्यादा। तो इसमें ध्यान से रखना है, ये, ये जब मनन हम करते हैं तो हमें परमिट मिल जाता है, हमें ड्राइविंग लाइसेंस मिल जाता है जब हम मनन करते हैं। अच्छा, एक छोटी सी बात के लिए मैं इतना दुखी हो गया। <clears throat> एक ने पाँच रुपए ज़्यादा ले लिए, एक ने कम दे दिए, तो जिसने कम दिए उसके प्रति, जिसने ज़्यादा ले लिए उसके प्रति, देखो ये अनुभव से सीखना है। तो ध्यान कहाँ था हमारा? उस पांच रुपए पर। नहीं तुम्हें ऐसे ही करना है, तुम गलत हो, तो ध्यान मेरा कहाँ है? दूसरे व्यक्ति के ऊपर। जब मन मेरा स्व पर देखता है, अच्छा मैंने प्रतिक्रिया की, ये प्रतिक्रिया मन में कहाँ से आई और ये प्रतिक्रिया मैंने अपने पूरे जीवन में कितनी बार की और परिणाम क्या निकला, वही ढाक के तीन पात।
वही अवस्था, कुछ दिन दुखी रहे, दो चार दिन के बाद भूल गए, संस्कार उसके बन गए, तो वो संस्कार प्रतिक्रिया के हमारी पर्सनल व्यक्तिगत जीवन में प्रभाव डालते हैं, व्यावसायिक जीवन में प्रभाव डालते हैं और वो संस्कार बनते चले जाते हैं। तो हम उन संस्कारों से जीने लगते हैं। क्या मतलब हुआ कि अब मन उन संस्कारों को हमारे जीवन में जीता है, हम जीते। जब तक हम ये मनन नहीं करेंगे तब तक हम पहली जो भूमिका है शुभेच्छा में नहीं पहुंच सकते। तो ये देखना है कि इस जीवन से आखिर ये जीवन जो है, जीवन में ये इतने सारे अनुभव हैं, वही अनुभव बार बार दोहराते चले जाते हैं, जिसको हम जीवन कहते हैं। आज पैसा है, कल नहीं है, आज मकान है, कल नहीं है, अच्छा आज एक मकान छोड़ दिया, दूसरे में चले गए, तीसरे में चले गए, आज एक कार खरीदी, दूसरी कार खरीदी, आज इस रेस्टोरेंट में खा लिया, दूसरे रेस्टोरेंट। ऐसा नहीं है बाहर कुछ नहीं है अभी फिलहाल, बाहर कुछ हमने बदला नहीं है, पर हम मन के अंदर बड़ा विचार कर रहे हैं। तो इतना ज्यादा जब विचार हम करते हैं तो मन के दरवाजे खुल जाते हैं। मन के दरवाजे खुलते हैं तब जाकर हम अपने आप से पूछते हैं कि आखिर यही जीवन जीना है इसी तरह से, या जीवन का उद्देश्य क्या है। जैसे बुद्ध ने कहा, दुख है, दुख का कारण है, दुख से दूर हुआ जा सकता है, दुख दूर करने का उपाय। तो ये कॉमन क्वेश्चंस हमारे मन के अंदर से उभरते हैं। तो ये शुरू शुरू में मैंने पहले जब दिया था तो मैंने इशारा वही किया था कि जीवन में मेरा क्या उद्देश्य है और जीवन का उद्देश्य क्या है। तो जीवन में उद्देश्य होगा तो डिजायर होगी ना, कोई इच्छा होगी, तो उसको फिर चेक करना है कि क्या वो इच्छा शुभ इच्छा है या अशुभ, गलत है या सही। ये अगर हमने चेक कर लिया तो मन के ऊपर हमने काम करना शुरू कर दिया। तो उसमें तीन चार क्वेश्चंस मैंने शुरू शुरू में दिए थे कि जीवन का क्या उद्देश्य है, जीवन में क्या उद्देश्य है, ये उद्देश्य जीवन में मैंने क्यों चुना, मेरे जीवन में मैं क्या अनुभव करता हूं कि कौन सी समस्याएं हैं जो मुझे दुखी करती हैं, और मेरे जीवन में कौन से ऐसे गुण हैं जो कि मेरे मन को शांत और व्यवस्थित रखते हैं।
ये चार पांच प्रश्न जब तक नहीं होंगे, जब तक हम मनन कर रहे हैं, मनन कर लिया, अब कमिटमेंट है, अब हम समर्पित हो गए, हमें क्लियर हो गया, बुद्धि में क्लियर हो गया कि बस अब जीवन में इस उद्देश्य पे जाना है। उदाहरण लो, एक व्यक्ति आए तो उन्होंने कहा कि मैंने इतना तो कमा लिया, एक लाख डॉलर मैं कमा रहा हूँ पूरे साल में, तो अब मैं चाहता हूँ कि भी पाँच लाख डॉलर क्यों कमाऊं, कैसे कमाऊं, तो आप ऐसा मुझे ध्यान करवाइए। तो मैं मना नहीं करता किसी को, मैंने कहा नहीं, सबसे पहले तो अपने से इस प्रश्न का उत्तर देना है। क्या उद्देश्य फिक्स किया? पांच लाख डॉलर कमाने। बिल्कुल सही। आपने पूछा क्यों कम आ, ये कमाने हैं, तो मेरा प्रश्न ये है कि ये क्यों कमाने? कार कार है है, घर है है, पत्नी है है, पत्नी और पति में संबंध बढ़िया है है, ठीक है, आप कहीं भी जा सकते हैं, कहीं भी घूमने, इतना पैसा है है। तुम क्या इस प्रश्न का उत्तर दे, दे सकते हो कि पांच लाख डॉलर कमाने क्यों हैं? तो वही उत्तर आए, नहीं बाहर में सोशल स्टेटस होगा। मैंने कहा स्टेटस से तुम्हें शांति मिलती है, स्टेटस से प्रसन्नता मिलती है, और मिलती है तो कितनी देर तक मिलती है? अपने अनुभवों से सीखो। कमाओ जरूर, आपकी योग्यता है, कर्म जरूर करना है, पर अगर जीवन में अगर उद्देश्य यही है कि मुझे कमाना इसीलिए है कि प्रेस्टीज रिकॉग्निशन हो, एक कार की जगह दो कार हो, एक मकान की जगह दो मकान हो, तो ये क्यों है ऐसा? ये इसीलिए है कि मन फैलाव चाहता है, मन हमारे ऊपर काम कर रहा है। तो मन अपना फैलाव क्यों चाह रहा है? क्योंकि मन का फैलाव जब होगा तब हम अपने स्व को जान सकेंगे। मन का फैलाव जब होगा तभी उसके अंदर से अंदर की जो शांति है वो उतरेगी, पर रास्ता गलत है। तुम पैसे के कारण ये देख रहे हो कि मन का फैलाव कर सकते हो। तुम पैसे के कारण ये सोच रहे हो कि तुम मन के ऊपर काम कर सकते हो। अभी मन तुम्हारे ऊपर काम कर रहा है। देखो, मन तुम्हारे ऊपर काम कर रहा है, इसीलिए ये इच्छा आई कि ये पांच लाख कमाए जाएं। वो कमाना है, पर मन उस पांच लाख कमाने पे लगा रहेगा तब मन के अंदर दुविधा आएगी, समस्याएं आएंगी, रिएक्शन आएगी। कर्म करते रहो, हो सकता है कि पांच लाख से ज्यादा कमा लो, पर तो क्या सिद्धांत क्या हुआ? इसीलिए हम बार बार हमें टीचर को सुनना होता है कि सबसे पहली बात यह है कि मन के ऊपर हम ये देखें कि मन के ऊपर हम काम करना शुरू करें, ना कि मन हमारे ऊपर काम शुरू करे। मन अगर हमारे ऊपर काम करता रहता है तो हम यही करते रहेंगे। एक पत्नी से ना खुश तो दूसरी पत्नी कर ली, एक चीज से ना खुश तो दूसरा कर लिया, एक खाने से ना खुश तो दूसरा खाना चुनाव कर लिया। तो चुनाव हमारा संसार में ही है। क्यों है? क्योंकि इसी संसार में हमें ऐसा लगता है, हमारे मन को ऐसा लगता है, जो मन हमारे ऊपर काम कर रहा है उस मन को ऐसा लगता है कि शांति, प्रेम, ज्ञान जो है वो संसार की वस्तुओं में है। तो अब इच्छा देखो, शुभ इच्छा क्या? शुभ इच्छा का मतलब कि मन के ऊपर हम काम करें। पहला स्टेप, पहला स्टेप क्या है कि मन के ऊपर हमने काम किया, करना शुरू करें और सीखें कि मन के ऊपर काम कैसे हम करें। पहली बात तो ये। और दूसरी बात कि ये जाने कि ये शुभ इच्छा क्या है, ये शुभ इच्छा होती क्या है। तो अब उस शुभ इच्छा से पहले हमने ये जान लें, क्या जान लें? शुभ इच्छा से पहले हम ये जान लें कि इच्छा क्या होती है। तो इच्छा के बारे में हमने देखा, क्या देखा इच्छा के बारे में? पहले भी हमने समझा था कि इच्छा का क्या मतलब है, मन के अंदर इच्छा कैसे। इच्छा का मतलब ये है कि हम अपने से बाहर किसी वस्तु, व्यक्ति, स्थान को चाहते हैं, चाह है। क्यों चाहते हैं? क्योंकि उसमें हम आनंद देखते हैं, और उसके साथ साथ जब हम उसमें आनंद देखते हैं तो हम, हमारा मन ये कहता है आनंद अंदर नहीं है। तो जब मेरे अंदर आनंद अंदर नहीं है तो बेचैनी उठेगी। तो मन के अंदर बेचैनी और बाहर भाग दौड़ की, आज हम ये घर ले लेंगे तो हो जाए। घर लेना जरूर है, पर घर लेने से शांति हो जाएगी ये कंफर्म नहीं होगी ही नहीं। लेना है, कर्म करना है बात, तो पहली तो इच्छा में तीन चीज़ें हुई कि हम बाहर कोई चीज़ चाहते हैं, उसके अंदर हम आनंद की खोज करते हैं और हमें लगता है कि आनंद उससे मिल जाएगा। और तीसरा, बाहर की चीज़ को पारने के लिए जो आपाधापी है, मन का द्वंद्व है, ये मन अपने अंदर से ही मन खोया खोया सा रहेगा। तुम दुकान पे वो ऑफ़िस जा रहे हो तो दुकान मन खोया हुआ, पत्नी से बात कर रहे हो तो मन खोया हुआ। क्यों? क्योंकि मन उस चाह में अटका है। तो ऐसी कोई भी इच्छा किसी वस्तु या व्यक्ति को लेकर जिसमें हम आनंद ढूँढने की कोशिश करते हैं, वो रॉन्ग डिजायर। उस रॉन्ग डिजायर से, उस गलत इच्छा से हम कभी भी शांति में जी नहीं सकते। शांति, प्रेम और ज्ञान जीने में नहीं जी सकते। पूनम, मैंने तो इतना तुम्हारे लिए किया, तुमने क्या किया? या फिर हम बहुत ज़्यादा, दो तीन तरीके हैं कि हम बहुत ज़्यादा प्रेम करते हैं तो हम ये खोजेंगे कि वो प्रेम कहाँ का है, शारीरिक स्तर का है, मानसिक स्तर का है, भावनात्मक का है। हम हर एक बात सही या गलत हो, हम हर एक बात में हाँ कह देते हैं। जिनसे हम प्रेम करते हैं उनको हम हाँ इमीडिएटली कह देते हैं, हम सोचते विचारते नहीं। तो नहीं, वहाँ पे सोचना विचारना है। नहीं सोचेंगे, नहीं विचारेंगे तो समस्या बनेगी, क्योंकि फिर क्या हो जाएगा, फिर दूसरा व्यक्ति आपको गुलाम बना लेगा। नहीं, अभी तक तो आपने इतना किया, अब आप ये भी कर दीजिए। तो अब मुझे ये लगता है कि मैं ये कर दूँगा तो मुझे आनंद मिलेगा। किसी वस्तु व्यक्ति में अंदर बाहर आनंद खोजना, तो वो शुभ इच्छा नहीं हुई, वो अशुभ इच्छा हुई। तो एक तो रॉन्ग गलत इच्छा क्या हुई कि हमारा मन काम कर रहे हैं ना, हम काम कर रहे हैं, ऑफिस में गए तुम पूरी लगन से काम करो, पूरा प्रयास करो, दो कलाएँ और सीख लो, पर मन के अंदर ये भाव न रहे कि मुझे ये काम आनंद देता, काम में आनंद नहीं है। तो फिर मन में ये प्रश्न उठता है कि अगर काम में आनंद नहीं है तो फिर मैं काम कैसे करूँगा, खेल खेल में करूँ।
जैसे बाथरूम जाते हैं तो उस काम में आनंद खोजने जाते हैं, नहीं नहीं, पेट खाली हो जाए, खत्म हो गया। तो यहाँ पर क्या कहते हैं, ये बातें हमें पहले मनन करनी होंगी। तो जितना हम मनन करते हैं कि भाई वही काम हम करने जा रहे हैं, इस काम में मेरे को कला हासिल है, इसीलिए मुझे इस नौकरी पे रखा है। तो जैसे ही काम पे जाएं तो हम ये देखें कि इस काम को और अच्छे ढंग से कैसे करें। तो उस काम को जब हम और अच्छे ढंग से करने लग जाएंगे तो मन खाली होता चला जाएगा। अब मन के अंदर तो द्वेष नहीं है, मन के अंदर कोई डर नहीं है कि बॉस क्या कहेगा, क्यों क्यों कहेगा वो, क्योंकि काम तो मैं सही कर रहा हूं और अच्छे ढंग से कर रहा हूं और चार बातें मैंने सीख ली। भाई इतने दिनों से एक ही काम करते करते उस काम में और रुचि लेना, उसमें समर्पित हो जाना, उसके आगे पीछे देखना कि और कौन सी ऐसी कैसा ज्ञान है इस फील्ड में जिस फील्ड में हम आगे बढ़ सकते हैं। तो बाहर तो हमें ये करते रहना, पर अंदर मन खोजता रहे कि वो आनंद कहाँ है। तो हमने पहले शुरुआत की कि वो जो आपने अनुभवों से सीखा, अब अनुभवों से क्या सीखा, हम पचास रेस्टोरेंट घूम आए, सब में खाना खा लिया, क्या मेरे मन का आनंद भोजन के प्रति बदला नहीं बदला? मैं दस जगह घूम आया, दस चीजें देख ली, क्या वो आनंद अभी भी बना हुआ है? नहीं बना हुआ। मैंने बहुत सारे कपड़े खरीद लिए, उनको पहना, क्या उसमें आनंद बना हुआ है? नहीं बना हुआ। तो उसी प्रकार से सेक्सुअल प्लेजर ले लिया, बहुत कर लिया, क्या उसमें आनंद बना हुआ है? नहीं बना हुआ। निरंतर नहीं रहता ना। तो ये क्या हमने किया? डिजायर फुलफिलमेंट, इच्छा की पूर्ति के लिए हम भागा दौड़ी जीवन में करते रहे। इससे आनंद नहीं मिलेगा, इससे शांति नहीं मिलेगी, इससे प्रेम नहीं मिलेगा। तो क्या मैंने इस प्रश्न पर विचार किया कि आनंद उस वस्तु में है, उस व्यक्ति में है या मेरे अंदर है? अपने आप से पूछा, अपने आप से पूछा। तो ये सारे प्रश्नों पर जब विचार राम ने किया, राम ने कहा वशिष्ठ को कि मैंने ये देखा, और उसके बाद उन्होंने कहा कि अब तुम तैयार हो, इतना मनन तुमने कर लिया है, तो पहली पहली भूमिका क्या है? पहली भूमिका है शुभ इच्छा। अब ऐसी इच्छा क्या हो सकती है जो शुभ हो?
तो वो ईश्वर की ही हो सकती है। ईश्वर हमेशा शुभ होता है। एक तो ये तरीका सोचने का। तो जो लोग ईश्वर में विश्वास करते हैं, जो कहते हैं कि मैं बड़ा धार्मिक हूँ और अपने जीवन में धर्म को उतारना चाहते हैं, भक्ति योग के द्वारा जाना चाहते हैं, तो ऐसे लोग कहते हैं कि भाई ठीक है, मुझे ईश्वर में विश्वास है, मुझे ईश्वर का साक्षात्कार करना है। ये शुभ इच्छा हो गई धार्मिक लोगों के लिए। अब आज का युग जो है वो तर्क का युग है, ज्ञान का युग है, समझ का युग है। तो क्या ऐसे सिद्धांत हमारे ऋषियों ने दिए? बिल्कुल दिए। योग वशिष्ठ उसका सबसे बड़ा उदाहरण। परम ज्ञान दिया, पर समझा के दिया। राम को ये नहीं कहा कि ईश्वर में विश्वास करो और तब चलो, कुछ नहीं कहा। उसने कहा ज्ञान लो, ज्ञान मार्ग से जाओ। तो ज्ञान मार्ग की पहली सीढ़ी है शुभेच्छा योग वशिष्ठ के कारण। तो अब ये शुभेच्छा कि मैं कौन हूँ, संसार क्या है और ये अस्तित्व क्या है, अगर मैं इन तीनों को जान जाऊँगा तो मुझे ये ज्ञान हो जाएगा कि मुझे जीवन में हमेशा प्रसन्न रहने के लिए किस तरह के विचार करने हैं, किस तरह के कर्म करने हैं और किस तरह की युक्ति जीवन में अपनानी है। एक तो ये बात हुई। दूसरी बात, शुभ इच्छा का ये भी मतलब हुआ कि आज से मैंने ब्लेम, कंप्लेन, प्रतिक्रिया किसी दूसरे व्यक्ति को, हाँ, मन जो है दूसरे व्यक्ति के ऊपर भागे, वो सारे कार्य मैंने बंद कर दिए। क्योंकि मैंने ये जान लिया अनुभव से कि मेरे अनुसार काम नहीं होता तो प्रतिक्रिया होती है। मैं अपने आप को बुद्धिमान समझता हूँ, पत्नी कम बुद्धिमान है, इसीलिए गुस्सा आता है कि तुम ये क्यों नहीं करते हो। तो हम जीवन में शुभेच्छा का एक और मतलब है कि अंदर स्वतंत्रता आई। पहले देख लिया कि कौन आगे पीछे कर रहा है, और जब युक्ति पूर्वक हमने कह दिया और कहने के साथ जुड़े नहीं, कह दिया ठीक है, तुमने माना तो ठीक है, नहीं माना तो ठीक है। मैं भी कह देता हूँ भाई को ठीक है, देखो भाई ये चीज सही है। यहीं पर बात आती है कि कौन सी ऐसे विचार हैं जिससे कि मेरे जीवन में बदलाव आएगा।
तो तुरंत याद करो, प्रेयस और श्रेयस श्रेयस का मार्ग जो अच्छा है और जो सत्य है वो श्रेयस का मार्ग है। जो हमेशा बदलता रहता है वो प्रेयस का मार्ग है, जिसमें पसंद और नापसंद मेरे मन में हमेशा रहती है। पत्नी ने ये कह दिया इसलिए अच्छा ये बात तो ठीक है, अब मैं ये पसंद करता हूँ, बस उसी में फंस गए। फिर फंसना नहीं है। गुरुदेव बार बार कहते थे कि नसो भी नहीं, और क्या कहते थे, हटो भी नहीं, नसो भी नहीं, ऐसे ही कुछ कहते थे कि भागना भी नहीं है एक समस्या से और चिपकना भी नहीं, किसी व्यक्ति से चिपकना भी नहीं है, किसी व्यक्ति से हटना भी नहीं है, बीच में अपने मन को पकड़ के रखना है। तो शुभ इच्छा में अब हमने ये शुभ इच्छा कि मैं कौन हूं इसकी खोज करनी है। राम ने भी यही कहा, तो वशिष्ठ जी ने यही कहा कि देखो शुभ इच्छा तुम्हारे मन के अंदर जागी है कि मैं कौन हूं। 24 घंटे ये स्मरण रहे, 24 घंटे ये स्मरण रहे, मैं कौन हूं, संसार क्या है और अस्तित्व क्या है, और तीनों को जानकर मैं ये देख लूंगा कि मैं किस प्रकार अपने जीवन में आनंद को बनाए रख सकता हूं। ये बात बड़ी अच्छी कही तुमने कि सुबह उठ उठ के गुरुदेव को प्रणाम किया अपने मन में, जो मैं हूं, जो मेरा है, जो मेरे पास है, वो सब तेरा है। इससे क्या होगा, जो पुराने अनुभव से संस्कार बने हैं वो धीरे धीरे गिरते चले जाएंगे। तो मैंने भी बहुत बार देखा, फिर मैंने कहा नहीं, इससे बड़ी प्रार्थना नहीं है। गुरुदेव को देखा, जो मैं हूं सब तेरा, जो मेरे पास है वो भी तेरा, जो मेरा है वो भी तेरा, अब तुम मेरे अंदर उतरो, शांति के रूप में, प्रेम के रूप में, ज्ञान के रूप में तुम मेरे अंदर उतरो। और एक हमारी वो भजन है ना, बड़ा अच्छा, जगजीत सिंह का भजन है दुर्गा का, अंतस में उतरो, ऐसे ही कुछ बहुत अच्छा। तो मेरे अंतर में बस कुछ सुबह उठे और ये देखना कि डेली ये याद रहता है या नहीं रहता, या किसी दिन चूक जाते हो, जिस दिन चूके तो पुराने संस्कार वापस आ गए, <clears throat> इसीलिए तो चूके, इसीलिए चूके।
तो ये मन जब तैयार हो जाता है, तब हम शुभ इच्छा पर आते हैं, तब मन के अंदर बड़ा स्पष्ट हो जाता है। क्या स्पष्ट हो जाता है कि जीवन का उद्देश्य, जीवन का उद्देश्य क्या है? कि उस स्व के प्रति जागृत होना है, सतचित आनंद के प्रति मुझे जागृत होना है, मुझे स्व की खोज करनी है। अब इस शुभ इच्छा में, शुभेच्छा में एक बात और है, वही बात जो पिछली शायद दो हफ़्ते पहले कही थी। ये संसार में इतनी समस्याएँ, इतना आनंद के उपभोग के वस्तुएँ बहुत सारी है ना। अब इसका क्या है, फिर हम समस्याओं का समाधान कैसे करेंगे? जीवन में ये समस्याएँ आई ही इसीलिए हैं कि मुझे उस आनंद को प्राप्त करना है। ये समस्याएँ नहीं है, ये अवसर है। हाँ, पिछले दो हफ़्ते पहले हमने कहा था, सुकरात की पत्नी बड़ी क्रूर थी, बड़े चेले थे उसके, वो भी आते थे चेले उनके घर पे, तो उनकी पत्नी जो है बर्तन उठा के फेंकती थी, बेलन उठा के फेंकती थी, चोट लग जाती थी कई लोगों को। तो आठ दस साल जब एक चेले <clears throat> चेला भी साथ में जाता था दस साल से, उसके साथ वही हुआ, कभी उसको चोट लगी। तो जब उसको ज्ञान के उस स्तर पे पहुँच गया तो सुकरात से पूछा कि गुरुवर आप आप मेरे प्रश्न का समाधान करिए। तो क्या प्रश्न है? तो मैं शादी करूँ या ना करूँ? तो सुकरात ने कहा तुरंत कर लो। तो देखो, इतना खुला भी होना चाहिए गुरु को। गुरु प्रश्न उत्तर के लिए हमेशा खुला होना चाहिए। ये नहीं कहना विश्वास करो मैं आशीर्वाद देता हूँ, इससे कुछ नहीं होने वाला। तो शिष्य ने पूछा कि मैं तो दस साल से ये देख रहा हूँ, एक दिन भी नहीं ऐसा हुआ जितनी बार मैं आपके घर गया मुझे बेलन पड़े, मुझे भी चोट लगी, आपको भी लगी, और फिर भी आप कहते हैं शादी कर लें। तो सुकरात ने कहा तुम्हारा मन बाहर देख रहा है अभी भी कि यह आनंद बाहर है, उस व्यक्ति वस्तु स्थान में, पर तुम अब मन की दिशा को बदलो, इतना कुछ सीखा है। तो मेरा उत्तर है कि यदि शादी कर लेते हो और पत्नी समझदार मिली, सहयोग करने वाली मिली, विवेक के साथ चलने वाली मिली, तो तुम्हारा दाम्पत्य जीवन तो सुखी हो ही जाएगा, और साधना तुमने मेरे साथ की ही है, तो आध्यात्मिक उत्थान भी हो गया। तो दोनों दोनों हाथ में लड्डू।
तो इशारा क्या है कि बाहर की कठिन से कठिन समस्या, दुख हमारे लिए अवसर है। हमारा मन अभी उस शुभेच्छा में नहीं आया है, इसीलिए हमें बाहर की समस्याएँ समस्याएँ लगती ये समझो। जिस दिन शुभेच्छा में आ गया तो हे ईश्वर, बहुत बहुत धन्यवाद। आज ये समस्या दी, अब मैं इस पर विचार करूँगा, इस पर मनन करूँगा और मैं इसका समाधान खोजूँगा। क्यों हूँ खोजूँगा? क्योंकि मेरी कमिटमेंट होगी कि समस्या का दूर करने के लिए। वो कमिटमेंट मेरे मन की एकाग्रता को बढ़ाएगी। और जब मैं मनन करूँगा तो मेरी, मेरा बौद्धिक विकास होगा। और अंदर से ही वो जो आत्मा जिसको कहो, सच्चिदानंद कहो, विवेक लाएगा, वैराग्य लाएगा और मन जो है वो खाली होता चला जाएगा। तो इसीलिए शुभेच्छा को शुभ इच्छा, तो ऐसी शुभ इच्छा, समस्या आई, मेरी शुभ इच्छा क्या है कि मुझे अपना विकास करना है। समस्या सामने मुझे अपना विकास करना है। तो विकास किसके द्वारा होगा? ज्ञान अर्जित करने के द्वारा होगा। तो मैं गहराई से उस समस्या को देखूँ, उसके ऊपर विचार करूँ और ये देखूँ कि मेरे मन की कौन सी योग्यता बढ़ेगी अगर मैंने इसका समाधान खोज लिया। तेनाली राम थे एक, उनके बारे में बड़ी प्रसिद्ध है, बहुत बड़े विजयनगर के राजा के महान मंत्री थे। वहीं से शायद बीरबल ने बचपन में <clears throat> शिक्षा दी। ऐसा लोग कहते हैं कि तेनाली राम ने बीरबल को, बीरबल पंडित थे, तो उनको शुरू शुरू में शिक्षा दी। तो बीरबल ने अपने अनुभव से तो सीखा ही बचपन में, बाकी जिस तरीके से तेनाली राम कहते थे, तेनाली राम ने एक बार किसी को कहा, देखो समस्या है तो समाधान है। अब समस्या यहाँ है, समाधान यहाँ है, दूर है। गति कौन करेगा समाधान खोजने के लिए? मेरा मन और बुद्धि। तो मेरे मन और बुद्धि को यहाँ से समस्या से हटके समाधान की तरफ ध्यान देना होगा।
तो उस पे मनन चिंतन करना होगा। तो तेनाली राम जी विजयनगर के राजा को बड़ी से गहरी से गहरी समस्याओं से उबार लिया करते थे। तो शुभ इच्छा जन्म लेती है जबकि हम अपने अनुभवों से सीखते हैं। और हरेक समस्या, जीवन की हरेक समस्या, जीवन के हरेक आनंद को घूमने जाते हो, वहाँ भी घूमने जाओ, दस जगह जाओ, जाने के साथ साथ अपने मन के अंदर ये बना के रखो कि आनंद इसमें है या अंदर है, आनंद बाहर है या अंदर। पत्नी के साथ भी सहयोग करो, नहीं, बहुत बहुत सुंदर दृश्य है। और दृश्य कितनी देर तक रहेगा? एक दिन, दो दिन, तीसरे दिन घर वापस लौट आएँगे तो दृश्य में थोड़ा आनंद है, दृश्य में कहाँ आनंद है? और दूसरा, उस दृश्य में आनंद इसीलिए आता है कि मन को तुम कोई भी नई चीज दे दो तो उस समय मन आदत का शिकार नहीं होता, पुराने संस्कार प्रबल नहीं होते, इसीलिए हमें अच्छा लगता है। अब एक बार एक जगह घूम के आओगे, अब कहो नहीं बार बार उसी जगह घूम के आए, अरे वही तो चीज, वो वही तो काम कर रहे हैं, फिर आनंद कहाँ मिलेगा? तो शुभ इच्छा, अब इसको थोड़ा सा हम शास्त्रों के अध्ययन से देखते हैं कि ऐसी इच्छा, राम को वशिष्ठ जी ने क्या बताया कि ऐसी इच्छा जो विवेक और वैराग्य की अवस्था से उठी हो। पहली बात, स्थितः किम मूढ़ एवास्मि, कि किस ऐसी इच्छा जो किससे उठी हो? विवेक से, मनन करने से, गहराई से, खोज निकालने से उठी हो। और वो इच्छा एक क्षण के लिए संसार की सारी इच्छाओं को छोड़ दे, ऐसा लगे कि मन कहाँ भागू। एक समय में पत्नी खुश हो जाती है, दूसरे समय में दुखी हो जाती है। एक समय में पिताजी कहते हैं बहुत अच्छा, दूसरे समय में कहते हैं बेकार। आज ये कमीज पहन ली तो बड़ा अच्छा लगा, कल वही कमीज पहनी तो बुरा लगा। ये शुभ इच्छा इन दोनों के बीच में है। वो कैसे उठी कि मैंने ये जान लिया कि बाहर की कोई भी वस्तु, व्यक्ति मुझे उस आनंद और ज्ञान को नहीं दे सकती। अगर मैं समस्याओं के बीच में घिरा हुआ हूँ तो मेरा मन मेरे ऊपर काम कर रहा है और मेरे मन ने मनन नहीं किया है उस समस्या को सही रूप से देखने का।
इसीलिए मैं प्रतिक्रिया व्यक्त कर रहा हूं, ब्लेम कर रहा हूं, कंप्लेंट कर रहा हूं। ऑफिस में भी वही हाल रखो, उसी दृष्टि से देखना, पिताजी भी उसी दृष्टि से देखना। मैंने बताया नहीं तुम्हारे पिताजी, अच्छा हाँ, उनकी आदत हो गई है, वो पुराने संस्कारों से जी रहे हैं, क्या करेंगे, जीने दो उनको, उनको नहीं बदला जा सकता। हमें अपनी बुद्धि से देखना है कि हम किस प्रकार का उत्तर उनको दें। उस उत्तर में ना तो कोई प्रतिक्रिया हो और उस उत्तर में ना कोई ब्लेम और कंप्लेन की बात हो। हमारा मन बिल्कुल खाली। पिताजी हम ये करेंगे, आप ये बता दें कि इसमें क्या गलती है तो हम उसको सुधार करेंगे। तो मेरी बात नहीं मान रहे, आपकी बात हम हमेशा मानेंगे। पिता जो है वो भगवान तुल्य है, गुरु तुल्य है, आप सब कुछ हैं मेरे। पर यदि आप मुझे विचार करके बताइए कि जो आप ये कह रहे हैं ये मुझे सही मार्ग पर ले जाएगा, और आप ये ना कहें कि मैं बहस करता हूं। बहस नहीं, हम विचार कर रहे हैं जिससे कि हम सही रास्ते पे चल सकें। बस वहां पे टिक जाओ। तो वो टिकने से क्या होगा, कमिटमेंट होगी, दृढ़ निश्चय आ जाएगा तुम्हारे मन में। तो तुम्हारे मन में जो डर है वो भी दूर हो गया, चाहे वो पति के प्रति हो, पत्नी के प्रति हो, पिता के प्रति हो, माँ के प्रति हो, भाई के प्रति हो, सबके प्रति, कोई दिक्कत नहीं, बस उसमें हम टिक गए। तो टिकने का क्या मतलब है, कमिटमेंट आई। कमिटमेंट्स के में हमें पता लगा ये अशुभ इच्छा है, ये शुभ इच्छा है, ये बुरा विचार, ये अच्छा विचार। उन दोनों को भी छोड़ दिया, अशुभ को भी छोड़ दिया, हम शुभ पे टिके रहे। तो ये शुभ पे टिकना जो है उसको हम बोलते हैं पहली बात शुभ इच्छा। पर ये शुभ इच्छा कहाँ से आई? कि जब हमने मनन किया, अपने जीवन को पीछे देखा। कितनी बार पिताजी को समझा लिया, नहीं सुनते हैं संस्कार, तो फिर मैं एक बार और समझाऊं, नहीं समझाना तो नहीं समझाना तो क्या करूं, अपने ऊपर मन को केंद्रित करना है कि मैं पिता की इस बातचीत से क्यों दुखी होता हूं। देखो कमिटमेंट अब आ गई। अब मन बुद्धि ने खुलना शुरू किया, अभी पिताजी का स्वभाव ही वही है, वही कहेंगे, ये जिंदगी भर वही किया है उन्होंने, तो मुझे क्यों परेशानी। मैं बैठूंगा, विचार करके बताऊंगा कि मैं ये काम इस तरीके से करूंगा, इसमें आपको किसी भी प्रकार की कोई दुख नहीं होना चाहिए। अगर दुख है उसमें तो आप मुझे इससे भी अच्छा तरीका बताएँ। खत्म हो गया। चाहे वो पति हो, पत्नी हो, बच्चे हो, दोस्त। खाली एकदम स्पष्ट कह दिया, बड़े प्रेम से। कमिटमेंट हुई तो बुद्धि ने पुराने अनुभवों को देखा तो बुद्ध ने कहा, बुद्धि ने कहा, पुराने अनुभवों को ही रिपीट करना है तो बुद्धू हो गए। तो उस बुद्धूपने में क्यों जाना? नए जी, नए ढंग से जीवन जीना है तो नया ढंग जैसे ही बुद्धि के अंदर आया तो वो उस समस्या का समाधान हमें मिल गया। उस समस्या का समाधान हमें मिल गया। अब ये देखना है, एक और बात उसमें पड़ती है, अपने अनुभवों से हम क्यों, कैसे सीखें कि वो एक ही बार बार हमने देखा ये खाना बड़ा अच्छा है, यही खाना खाएँगे। या क्या हुआ कि कोई व्यक्ति सामने आया, पुराने संस्कार प्रबल हो गए कि देखो पिताजी फिर अब यही बोलेंगे, ये व्यक्ति फिर यही काम करेगा। और उससे हमें कुड़ होने लगती है, चिढ़ होने लगती है, प्रतिक्रिया व्यक्त होने लगती है। तो दूसरे व्यक्ति को नहीं देखना, दूसरे भोजन भोजन जो बाहर पड़ा उसको नहीं देखना, अपने मन को देखना है कि मेरे मन तूने प्रतिक्रिया क्यों व्यक्त की, तू रिएक्ट क्यों किया, तूने ब्लेम क्यों किया, और ब्लेम करने से समस्या का समाधान होगा या वो समस्या और बढ़ेगी। बड़ी मस्ती में गए, बैठ गए पिताजी के पास, पैर भी छू लिए, दो बार छू लिए, कहते हैं आज दो बार छूने की इच्छा हो रही, बड़े खाली मन से। तो ये बात है, ये समस्या है, ये मैं समाधान देखता हूं, मैं इस प्रकार इस तरीके से चलने में अब चलूंगा। तो जैसे ही हमारी वो शुभ इच्छा जागृत होती है, बाहर की सारी समस्याएं अवसर बन जाती हैं। शुभ इच्छे का सूत्र जो है हमारे जीवन में बहुत बड़ा परिवर्तन ले आता है, बहुत बड़ा परिवर्तन ले आता है, इतना बड़ा परिवर्तन ले आता है। ये पहली जो ये हमें क्या करता है, ये हमें प्रेरणा देता है। साधन चतुष्टय, विवेक को हमेशा साथ रखना है। अब मन की अपनी आदत बदलना शुरू हो जाती। पिछली बार बॉस ने डांटा था तो मैं डर गया था, अब मेरे अंदर विवेक आ गया, विवेक साथ में है। अब बॉस ने कुछ कहा तो और मैंने एकदम देखा विवेक से, ये काम मैंने पूरी तरह से ठीक किया, तो अब डर नहीं है तो मैं दोबारा कहूंगा कि ये काम मैंने बिल्कुल ठीक किया, इस ढंग से किया।
इससे अच्छा तरीका हो तो आप मुझे बता दें, गाइड करें, मैं आप आगे से वही फॉलो करूँगा। तो बॉस की अगर कोई बुरी आदत होगी बार बार टोकने की तो वो भी रुक जाएगी। अब डर नहीं है। तो इसीलिए हम क्या कहते हैं, शुभेच्छा जबकि हम साधन चतुष्टय का उपयोग करते हैं, उसको जैसे गहराई से समझते हैं तो एकदम मन जो है, चाहे कैसी भी समस्या, उस समस्या का समाधान हमें दिखाई देने लगता है। एक बात और है, शुभ इच्छा कौन कर सकता है? <clears throat> जो अंदर से स्वयं को देखता है कि अच्छा बनूं, कि मुझे अच्छा व्यक्ति अपने लिए बनना है, दूसरे के लिए नहीं बनना। तुम्हें अच्छा व्यक्ति अपने लिए बनना है, पत्नी के लिए नहीं बनना, पति पति के लिए नहीं बनना, पिता के लिए नहीं बनना, समाज के लिए नहीं बनना, मुझे अच्छा व्यक्ति अपने लिए बनना। तो अच्छा व्यक्ति मैं अपने लिए बनूं तो मैं अपने को दुखी नहीं करूँगा, मैं ब्लेम नहीं करूँगा, मैं प्रतिक्रिया नहीं करूँगा। तो इसको कहते हैं सात्विक बुद्धि। नाम सुना होगा, सात्विक बुद्धि। और सात्विक शब्द जैसे ही आता है, वो आता है ज्ञान के लिए। तो ज्ञान का मतलब कि मुझे मनन करना होगा, मुझे मनन करना होगा। शुभेच्छा को हमेशा साथ में रखना। अंतिम बात और फिर प्रश्न पर विचार करेंगे। कोई समस्या आई तो हे गुरुदेव, जो मैं हूँ, जो मेरा है, जो मेरे पास है, वो सब तेरा है। क्या मतलब? ये समस्या भी तेरी। कोई भी समस्या जीवन में आई, वो समस्या को भी उठा के रख दिया कि भाई ईश्वर, गुरुदेव, ये सब तेरा। पर तेरा कहने का मतलब नहीं कि वहाँ पे हमने बुद्धि का रास्ता बंद कर दिया, बुद्धि को कहा तू सो जा, तो फिर समस्या और बढ़ जाएगी। आम तौर पे अब तुम समझने लगे हो, तुम्हारे साथी को समझने में बड़ा टाइम लगेगा। शरणागति का मतलब ये नहीं है कि मैंने बुद्धि का प्रयोग छोड़ दिया। शरणागति में कहते हैं ना, अच्छा ईश्वर, अच्छा, तू चार बच्चे दे दे, तो ईश्वर पति का स्थान लेगा क्या? अपनी बुद्धि का प्रयोग करना है। <laughs> मैं बड़ा कठोर उदाहरण ले रहा हूँ। अच्छा भगवान तू काम कर दे तो फिर मैं घर पे बैठ जाऊँ, ऑफिस में जाऊँ।
शरणागति बड़ी गहराई से रखना है, शुभेच्छा तब होगी। जो मैं हूँ, जो मेरा है, जो मेरे पास है, वो सब तेरा है, मैं ये अनुभव करूँ। शरीर किसने दिया? मैंने तो नहीं पैदा किया। बुद्धि किसका, किसने दी? मैंने तो नहीं दी। तो जो मैं हूँ, जो मेरा है, जो मेरे पास है, वो सब तेरा है प्रभु। अब मैं समझ के बुद्धि का प्रयोग करते हुए शुभ इच्छा की तरफ जाऊँगा, जिससे कि आप मेरा उत्थान कर सकें। ये शरणागति का मतलब होता है, ये साष्टांग दंडवत प्रणाम करने का मतलब होता है। अब बताओ।